नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant व शिक्षा मंत्री ने स्वच्छ विद्यालय स्वस्थ बच्चे अभियान का किया शुभारंभ। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन और शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने विधानसभा परिसर से स्वच्छ विद्यालय स्वस्थ बच्चे अभियान 2022 का शुभारंभ करते हुए प्रचार वाहन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। आपको बता दें कि कोरोना के प्रकोप के करीब दो वर्ष बाद सभी विद्यालयों को खोला गया है। वैश्विक महामारी कोरोना को ध्यान में रखते हुए सुरक्षा के मापदंडों को अपनाते हुए राज्य के सभी विद्यालयों को 7 मार्च 2022 से पूरी तरह संचालित किया जा रहा है। कोरोना काल में लंबी अवधि तक विद्यालय बंद रहने के कारण विद्यालयों की आधारभूत संरचनाओं को फिर से क्रियाशील करने की आवश्यकता है तथा शिक्षकों एवं बच्चों को स्वच्छता एवं साफ सफाई पर विशेष प्रशिक्षण की आवश्यकता महसूस की जा रही है। इसी समस्याओं को निदान को लेकर विद्यालय स्तर पर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग एवं यूनिसेफ के संयुक्त प्रयास से स्वच्छ विद्यालय स्वस्थ बच्चे अभियान 2022 का शुभारंभ किया गया। Jharkhand में भीषण गर्मी। Jharkhand में मौसम का तापमान लगातार बढ़ रहा है, जिससे लोग परेशान हैं। आलम यह है कि कई जगहों पर अभी से ही तापमान 40 डिग्री के पार हो चली है। Ranchi के मौसम विभाग की माने तो शहरी क्षेत्र में ज़्यादा गर्मी पड़ रही है, लेकिन ग्रामीण क्षेत्र में पेड़ पौधे अधिक होने की वजह से तापमान संतुलित है। मौसम विभाग के अनुसार आज से अगले दो दिनों तक मौसम शुष्क रहेगा और आसमान साफ रहेगा, लेकिन न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना है। Jharkhand में मैट्रिक व इंटर की परीक्षा शुरू। Jharkhand की राजधानी Ranchi जिले में मैट्रिक व इंटर की परीक्षा शुरू हो चुकी है। गुरुवार को सुबह नौ बजे से ही बच्चों की भीड़ दिखने लगी। एक साल बाद ऑफलाइन माध्यम से परीक्षा देने को बच्चे बेहद उत्सुक दिखे। डीसी के दिशा निर्देश के बाद अमूमन सभी परीक्षा केंद्र पर कोविड गाइडलाइन का पालन किया जा रहा है। एक एक बच्चे को बनाए गए सर्किल से होकर बारी बारी परीक्षा केंद्र के अंदर जाने की अनुमति दी गई। परीक्षा केंद्रों पर पहुंचे छात्रों ने गुरुजनों का पैर छूकर प्रणाम किया। छात्रों का स्वागत माथे पर तिलक लगाकर भी किया गया। Jharkhand में टीबी मरीजों की संख्या में हुई बढ़ोतरी। Jharkhand में टीबी के नए मरीजों की संख्या में तेजी से वृद्धि हुई है। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ा की माने तो वर्ष 2020 की तुलना में 2021 में चौदह फीसदी ज़्यादा टीबी के मरीज मिले हैं। आंकड़े के अनुसार वर्ष 2020 में राज्य में कुल टीबी के मरीजों की संख्या छियालीस हज़ार सात सौ सतासी थी, जो 2021 में एक साल में सत्तावन सौ पचहत्तर नए मरीज मिले हैं। टीबी के नए मरीजों की पहचान के लिए राज्य में इकतालीस सीबीनेट जांच केंद्रों को स्थापित किया गया है। वहीं बलगम की जांच के लिए तीन सौ पैंसठ केंद्र खोले गए हैं। अत्याधुनिक जांच मशीन, सीबीनेट की सुविधा और मुफ्त जांच होने से समय पर टीबी मरीजों की पहचान हो जा रही है। वहीं कोरोना काल के बावजूद जिले में टीबी के लिए विशेष अभियान चलाया गया और नए मरीजों की पहचान की गई।
दो साल बाद Jharkhand में आयोजित होगी कक्षा तीन से सात के लिए स्पेशल परीक्षा। राज्य के सरकारी विद्यालय में पढ़ने वाले कक्षा तीन से सात तक के बच्चों की विशेष परीक्षा ली जाएगी। इन कक्षाओं में पढ़ने वाले लगभग 26 लाख विद्यार्थियों को दो साल बाद स्कूल में ऑफलाइन परीक्षा में शामिल होना होगा। वर्ष ज्ञात हो कि 2021 में कोविड के कारण बिना परीक्षा के ही सभी विद्यार्थियों को अगली कक्षा में प्रमोट कर दिया गया था। इस संबंध में Jharkhand शिक्षा परियोजना ने दिशा निर्देश जारी कर दिया है। कोविड के कारण पिछले दो वर्ष से विद्यालय में पठन पाठन प्रभावित रहा है। ऐसे में विद्यालय खुलने के बाद बच्चों के शैक्षणिक स्तर के आकलन के लिए परीक्षा ली जाएगी। परीक्षा 31 मार्च तक होगी। Ranchi न्यायालय में लगेगा भर्ती कैंप 26 मार्च को। Ranchi न्यायालय में 26 मार्च को 130 पदों पर नियुक्ति के लिए भर्ती कैंप लगेगा। वीवे डिजाइन प्राइवेट लिमिटेड व बीएनबी इंटेलिजेंस सर्विसेज प्रालिक कंपनी में कुल 130 पदों पर बहाली होनी है। वीवे डिजाइन कंपनी में ट्रेनिंग इंजीनियर के पद पर बहाली होगी। इस पद के लिए बीटेक या डिप्लोमा शैक्षणिक योग्यता रखी गई है। इसके लिए अढ़ाई लाख रुपए सालाना सैलरी दी जाएगी। जॉब का लोकेशन Ranchi ही होगा। वहीं बीएनबी इंटेलिजेंस कंपनी में सिक्योरिटी गार्ड व सिक्योरिटी सुपरवाइजर के पद पर सौ अभ्यर्थी की बहाली होनी है। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता दसवीं पास व उम्र सीमा 18 से 45 साल तय की गई है। Jharkhand के पूर्व मंत्री योगेंद्र साव व निर्मला देवी को दस दस साल की सजा। Jharkhand के हजारीबाग जिले के बड़कागांव स्थित चिरूडीह हत्याकांड से जुड़े मामले पर अपर न्यायायुक्त विशाल श्रीवास्तव की अदालत ने गुरुवार को सजा सुना दी। Jharkhand के पूर्व मंत्री योगेंद्र साव और उनकी पत्नी व पूर्व विधायक निर्मला देवी को अदालत ने दस दस साल की सजा सुनाई। इस मामले में पहले ही अदालत ने उन्हें दोषी करार दिया था, जबकि उनके पुत्र अंकित कुमार को अदालत ने पिछले दिनों बरी कर दिया था। ये मामला कांड संख्या दो सौ अट्ठाईस बाई सोलह से जुड़ा है। Jharkhand में खतियान आधारित नियोजन नीति नहीं बन सकती। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि राज्य में खतियान आधारित नियोजन नीति नहीं बनाई जा सकती। खतियान आधारित नियोजन नीति बनेगी तो कोर्ट से खारिज कर देगा। मुख्यमंत्री Jharkhand विधानसभा में बजट पर चर्चा के दौरान बोल रहे थे। बजट पर चर्चा के दौरान मुख्यमंत्री ने विपक्ष पर आरोप लगाया कि वह बैक डोर से अपने समर्थकों को सड़क पर उतार रहा है। उनसे कहा जा रहा है कि खतियान आधारित नियोजन नीति बनवाओ। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य में जल्दी नियोजन नीति जन भावनाओं के अनुरूप होगी। सीएम ने कहा कि सूबे में एक महीने में बीस हजार नियुक्तियां होगी। अभी बहत्तर सौ सड़सठ पदों की सूची जेएसएससी को भेज दी गई है। अट्ठाईस सौ अंठानवे पदों के लिए विज्ञापन भी निकल गया है। पाँच लाख नौकरी देने पर संन्यास लेने की बात पर भाजपा सदस्यों ने मुख्यमंत्री को घेरा।
श्रावणी मेला की तैयारी में जुटा देवघर जिला प्रशासन। कोविड महामारी के दौरान पिछले दो साल से श्रावणी मेला नहीं लगा है। इस बार कोरोना से राहत है, सब कुछ सामान्य हो रहा है, इसलिए 2022 में श्रावणी मेला की तैयारी में अभी से देवघर जिला प्रशासन जुट गया है। श्रद्धालुओं की सुविधा के लिए मेला से जुड़े विभिन्न विभागों ने राज्य सरकार से तकरीबन अड़सठ पॉइंट तीन छः करोड़ आवंटन मांगा है। विभागों ने आवंटन से क्या-क्या काम होंगे, किस मद में उक्त राशि की आवश्यकता है, उसका भी प्रस्ताव सरकार को भेज दिया है। Jharkhand में कोरोना के नौ नए केस मिले हैं, जबकि 33 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या इक्यानवे है। भारत में उन्नीस सौ अड़तीस नए केस मिले हैं, जबकि पच्चीस सौ इकतीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। भारत में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या तैंतीस हज़ार सात सौ तिरपन है। इंटर की परीक्षा अधूरी तैयारी के चलते छोड़ दिए शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो इंटर पास नहीं हैं। उन्होंने इंटर की पढ़ाई के लिए अपने विधानसभा क्षेत्र स्थित नवाडीह इंटर कॉलेज में इंटर कला विषय में दाखिला जरूर ले रखा है। इस बार वह इंटर की परीक्षा देने वाले थे, लेकिन उनका सपना अधूरा रह गया। Jharkhand बोर्ड की मैट्रिक और इंटर की परीक्षाएँ 24 मार्च से शुरू हो गई है। बता दें, लाखों परीक्षार्थी परीक्षा दे रहे हैं, लेकिन शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो परीक्षा नहीं दे पा रहे। दरअसल उन्होंने तबीयत खराब होने की वजह से परीक्षा की तैयारी ही नहीं की थी, सो परीक्षा देने का फैसला त्याग दिया है। रामगढ़ से हैदराबाद पुलिस ने छह साइबर को दबोचा। Jharkhand का रामगढ़ साइबर फ्रॉड कर रुपए उड़ाने वाले अपराधियों का गढ़ बनता जा रहा है। हैदराबाद पुलिस ने रामगढ़ शहर से साइबर फ्रॉड को गिरफ्तार किया है। इन लोगों ने हैदराबाद स्थित टाटा मोटर से साइबर फ्रॉड करके छत्तीस लाख रुपए उड़ा लिए थे। फोन के जरिए ट्रैक करते हुए हैदराबाद पुलिस ने उन्हें एक होटल से गिरफ्तार कर लिया है। बता दें, रामगढ़ थाना पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक अपराधी शहर के ब्लू डायमंड होटल में ठहरे थे। अब विधानसभा में नहीं होगा मुख्यमंत्री प्रश्नकाल। विधानसभा में गुरुवार को नियम समिति की रिपोर्ट ध्वनिमत से पारित हुआ। विधायक दीपक बिरुआ ने समिति की रिपोर्ट को सभा पटल पर रखा। रिपोर्ट में Jharkhand विधानसभा की कार्य संचालन नियमावली से धारा बावन को विलोपित करने की अनुशंसा की गई थी। धारा बावन में मुख्यमंत्री प्रश्नकाल का प्रावधान था। इस रिपोर्ट के पारित होने के बाद अब Jharkhand विधानसभा में मुख्यमंत्री प्रश्नकाल नहीं होगा। इसके अलावा नियमावली में शून्यकाल की संख्या पंद्रह से बढ़कर पच्चीस लेने का प्रावधान किया गया है। रूपा तिर्की हत्या मामला में बड़ा खुलासा। साहेबगंज की महिला थानेदार रही रूपा तिर्की की हत्या नहीं हुई थी। वह अपने प्रेमी शिवा से शादी नहीं होने के कारण तनाव में थी। तनाव व चिंता के कारण ही रूपा तिर्की ने गत वर्ष तीन मई 2021 की शाम अपने कमरे में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली थी।
इसका खुलासा Jharkhand उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश वीके गुप्ता की अध्यक्षता में गठित एक सदस्यीय न्यायिक जांच आयोग की रिपोर्ट से हुआ है। आयोग की रिपोर्ट को गुरुवार को Jharkhand विधानसभा में सभा पटल पर रखा गया था। आयोग की रिपोर्ट में यह स्पष्ट तौर पर लिखा गया है कि यह एक साधारण आत्महत्या का केस था। एक युवा महिला पुलिस अधिकारी ने आत्महत्या इसलिए कर ली क्योंकि उसे पता था कि उसकी शादी उसके प्रेमी शिवा से नहीं हो सकती। अब बीएड कॉलेजों का संचालन नहीं करेगी Jharkhand सरकार। राज्य के चारों बीएड कॉलेजों का संचालन अब राज्य सरकार नहीं करेगी। इसका संचालन सीधे न तो स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग या न ही उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग से होगा। इन चारों शिक्षक प्रशिक्षण कॉलेजों को संचालन के लिए संबंधित विश्वविद्यालयों को सौंपा जाएगा। इसकी तैयारी चल रही है। इस पर सहमति के लिए फाइल वित्त विभाग को भेजी गई है। दरअसल पूर्व में इन चारों राजकीय शिक्षक प्रशिक्षण कॉलेजों का संचालन स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा किया जाता था। पिछली सरकार ने दिसंबर 2018 में इन कॉलेजों को हस्तांतरण स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग से उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग को कर दिया था, लेकिन इस विभाग ने अभी इन संस्थानों को पूरी तरह अपने अधीन नहीं लिया। एससी एसटी को आरक्षण के आधार पर प्रोन्नति विधेयक पास। Jharkhand विधानसभा के बजट सत्र में गुरुवार की दूसरी पाली आरक्षण के मुद्दे पर गर्म रही। भारी हंगामा और विपक्ष के शोर शराबे के बीच दो विधेयक ध्वनि मत से पारित हो गए। आरक्षण के आधार पर एससी एसटी को प्रोन्नति संबंधित विधेयक विपक्ष को रास नहीं आया। पूरा विपक्ष आसन के सामने पहुंच गया। आसन के सामने ही आरक्षण के आधार पर प्रोन्नति संबंधित विधेयक की प्रतियां फाड़कर सदन में लहरा दिया। भाजपा के विधायक इस बात पर अड़े हुए थे कि ओबीसी की गर्दन काटकर आरक्षण देना उन्हें मंजूर नहीं है। रास्ता विवाद को लेकर आठ घंटे जाम रहा Ranchi का हिनू चौक। सरना स्थल की बाउंड्री वाल तोड़े जाने के विरोध में आदिवासी समुदाय के सैकड़ों लोगों ने Ranchi के हिनू चौक को आठ घंटे तक जाम रखा। इस दौरान आंदोलनकारी Ranchi डीसी छवि रंजन को बुलाने की मांग कर रहे थे। इन आंदोलनकारियों का समर्थन करने पूर्व मंत्री गीताश्री उरांव भी पहुंची और बिना डीसी के आए जाम नहीं हटाने की बात कही। आखिरकार रात आठ बजकर पंद्रह मिनट डीसी श्री रंजन और एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा हिनू चौक पहुंचे। इस दौरान पूर्व मंत्री समेत आंदोलनकारियों ने डीसी को ज्ञापन सौंपा। वहीं डीसी के आश्वासन के बाद जाम खाली किया गया। खूंटी से इकहत्तर के जी डोडा और सात के जी अफीम बरामद। खूंटी जिला अंतर्गत खूंटी, मरंगहादा और सायको थाना क्षेत्र से पुलिस ने अफीम के साथ चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने उसके पास से सात किलोग्राम अफीम, इकहत्तर किलोग्राम डोडा और तिरपन हजार पाँच सौ रुपये नकद बरामद की है। इस बात की जानकारी एसडीपीओ अमित कुमार ने पत्रकारों को दी।
धोनी ने छोड़ी सीएसके की कप्तानी। Ranchi के राजकुमार महेंद्र सिंह धोनी ने चेन्नई सुपर किंग की कप्तानी छोड़ दी है। आईपीएल 2022 सीजन शुरू होने से सिर्फ एक दिन पहले सीएसके की कप्तानी छोड़ने की घोषणा कर अपने फैंस को चौंका दिया है। हालांकि माही इस सीजन में बतौर खिलाड़ी और मेंटर सीएसके को अपनी सेवाएं देते रहेंगे। इधर Ranchi में धोनी के कप्तानी छोड़ने के बाद से जहां माही के प्रशंसक निराश हैं, वहीं उनके दोस्तों ने सधा हुआ फैसला बताया है। ओबीसी आरक्षण की मांग को लेकर दूसरे दिन जारी रहा भूख हड़ताल। झारखंड प्रदेश वैश्य मोर्चा के अध्यक्ष महेश्वर साहू का राजभवन के समीप भूख हड़ताल गुरुवार को दूसरे दिन भी जारी रहा। कमेटी के अध्यक्ष राज्य में ओबीसी को 27% आरक्षण देने, वैश्य आयोग के गठन की मांग को लेकर बुधवार से भूख हड़ताल पर हैं। उनके साथ अजीत प्रजापति भी भूख हड़ताल पर हैं। बता दें, पूर्व घोषित कार्यक्रम के मुताबिक भूख हड़ताल शुक्रवार तक जारी रहेगी। आंदोलन स्थल पर आयोजित धरना कार्यक्रम में संगठन के नेताओं ने राज्य सरकार पर पिछड़ा वर्ग के साथ आरक्षण मामले में भेदभाव का आरोप लगाया है। कल से लगातार चार दिनों तक बैंक रहेंगे बंद। श्रमिक संगठनों के आह्वान पर 28 व 29 मार्च को प्रस्तावित हड़ताल में कई बैंक यूनियन भी शामिल होगी। ऐसे में शनिवार से चार दिनों तक लगातार बैंक बंद रहेंगे। 26 को सप्ताह का चौथा शनिवार एवं 27 को रविवार होने से बैंकों में छुट्टी रहेगी। इस तरह चार दिन तक बैंकिंग कामकाज पूरी तरह प्रभावित रहेंगे। तीन सूत्री मांग को लेकर आदिवासी संगठनों ने मुख्यमंत्री को सौंपा ज्ञापन। केंद्रीय सरना समिति के नेतृत्व में आदिवासी संगठनों का प्रतिनिधिमंडल अपनी तीन सूत्री मांग को लेकर गुरुवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान सीएम को आदिवासी गमछा देकर अभिवादन किया गया। प्रतिनिधिमंडल ने इस दौरान प्रकृति पर सरहुल के सफलतम आयोजन, आदिवासियों के धार्मिक भूमि, सांस्कृतिक भूमि को सुरक्षित व संरक्षित करने सहित अन्य मांगों को लेकर सीएम को ज्ञापन सौंपा। भूमि अधिग्रहण कानून में संशोधन को वापस लेगी सरकार। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार भूमि अधिग्रहण कानून 2013 में रघुवर दास सरकार द्वारा किए गए संशोधन को वापस लेगी। कंपनियों और पूंजीपतियों द्वारा ली गई जमीन का उपयोग नहीं करने पर उसे वापस लिया जाएगा और जमीन को लैंड बैंक में रखने के प्रावधान में संशोधन करते हुए रैयतों को वापस लौटाई जाएगी। इसके साथ ही जिन रैयतों की भूमि निर्धारित समय तक उपयोग नहीं की जाती है तो उसे जमीन के साथ साथ क्षतिपूर्ति की राशि दी जा सकेगी। इसके लिए राज्य सरकार सभी उपायुक्तों से आकलन कराएगी और उनकी रिपोर्ट के आधार पर निर्णय लेगी।
भारत में जर्मनी के राजदूत वाल्टर जे लिडनर ने किया जेएससीए क्रिकेट स्टेडियम का दौरा। भारत में जर्मनी के राजदूत वाल्टर जे लिडनर ने गुरुवार को Ranchi स्थित Jharkhand state cricket association international cricket stadium का दौरा किया। इस दौरान उनके साथ जेएससीए के अधिकारी भी मौजूद थे। उन्होंने स्टेडियम के अंदर मौजूद सुविधाओं का जायजा लिया। अधिकारियों ने उन्हें स्टेडियम के बारे में विस्तार से जानकारी देते हुए बताया कि यह सोलर पैनल से चलने वाला पहला स्टेडियम है। अल्पसंख्यक विद्यालयों में जल्द होगी शिक्षकों की नियुक्ति। राज्य के गैर सरकारी सहायता प्राप्त प्रारंभिक विद्यालयों में छह साल बाद शिक्षकों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो गया है। इस संबंध में प्राथमिक शिक्षा निदेशक किरण कुमारी पासी ने सभी जिला शिक्षा अधीक्षक को पत्र भेज दिया है। वर्ष 2016 में यह कहते हुए नियुक्ति प्रक्रिया पर रोक लगाई गई थी कि अल्पसंख्यक विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया में बदलाव किया जाएगा। इसके बाद वर्ष 2018 में फिर पत्र जारी कर कहा गया कि 31 मार्च 19 तक नियमावली बना ली जाएगी, तब तक नई नियुक्ति नहीं करे। हालांकि 31 मार्च को भी नियमावली नहीं बनी। अब ऐसे में प्राथमिक शिक्षा निदेशक द्वारा यह कहते हुए पत्र जारी किया गया है कि वर्ष 2018 में जारी पत्र 31 मार्च 2019 तक ही प्रभावी था। इस कारण अब विद्यालय में शिक्षकों की नियुक्ति पर कोई रोक नहीं है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.